Hey guys, this is Ko Exotic Gaming, welcome back to a new video. तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि आज की ये वीडियो होने वाली है lag fix के ऊपर। एंड आप में से काफ़ी सारे बंदे मेरे से हमेशा पूछते रहते कि भाई मेरे पास जो सैमसंग की डिवाइस है उस पर गेम लैग क्यों नहीं करता, क्योंकि देखो सैमसंग की मिड रेंज हो या लो रेंज की डिवाइस हो, सारे पे गेम इतना ज़्यादा लैग करता है ना कि भाई आप लोग ठीक से खेल ही नहीं पाओगे। बट जब आप लोग मेरी गेम प्ले देखते हैं तो आप लोगों को मेरे गेम प्ले में लैग बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। तो इसकी देखो सिंपल सी रीज़न है, मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करता हूँ जिससे मेरी डिवाइस पे गेम है ना वो काफ़ी कम से कम लैग होता है। तो आप लोगों को मैं इस वाली वीडियो में कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आप लोगों की भी डिवाइस की लैग है ना वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। बट देखो हंड्रेड परसेंट lag fix नहीं होगी, ये मैं पहले ही आप लोगों को बता दे रहा हूँ। तो गाइस आप लोग वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना एंड एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को एक स्पेशल पॉइंट भी बताने वाला हूँ। एंड वो पॉइंट मैं वीडियो की कौन सी पार्ट में बताऊंगा ये आप लोग वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आप लोगों को पता चलने वाली है। एंड वो पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इफेक्टिव पॉइंट भी है। तो guys without wasting any more time let's start this video. तो गाइस पॉइंट नंबर वन में मैं आप लोगों को गेम की कुछ सेटिंग्स बताने वाला हूँ जिससे आप लोगों को कम से कम लैग देखने को मिलेगा। तो देखो जब कभी भी आप लोग गेम इंस्टॉल करते हो ना तो वहाँ पे आप लोगों को दो ऑप्शन दिया जाता है, एक एच डी रिसोर्स पैक का, एक non H D resource pack का। तो आप लोग हमेशा non H D resource pack download करना। जैसे कि अभी देख सकते हो यहाँ पे मेरी non H D resource pack है, because non H D resource pack आप लोगों की मोबाइल की स्टोरेज कम कंज्यूम करती है एंड जब आप लोगों के मोबाइल पर ज़्यादा स्टोरेज फ्री रहेगा तो आप लोगों की गेम भी ज़्यादा स्मूथ चलेगी। अब मैं आप लोगों को कुछ सेटिंग्स बता देता हूँ जिससे आप लोगों की गेम कम से कम लैग करेगी। इसके लिए आप लोग कंट्रोल पे क्लिक करना, देन उसके बाद आप लोग एडवांस कंट्रोल पे क्लिक करना, देन आप लोग नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना एंड एकदम लास्ट पे आ जाना। यहाँ पे आप लोगों को देखो हाईलाइट मोमेंट करके ये फीचर देखने को मिल जाएगी। तो आप लोग इसे हमेशा से डिसेबल रखना, क्योंकि अगर आप लोगों की ये इनेबल रहती है तो इससे आप लोगों का गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करने वाला। तो देखो ये फीचर है क्या वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो देखो इससे आप लोगों की गेम प्ले ना वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएगा। जहाँ पे आप लोग क्लच करोगे one v two, one v three, one v four वगैरह करोगे वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएगा एंड वो भी हाई क्वालिटी पे। बट इसके वजह से आप लोगों का गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करने वाला है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा यहाँ पे लिखा है। आप लोग ये लास्ट पे जो ब्रैकेट पे लिखी है आप लोग वो पढ़ो, may affect the smoothness of matches. तो अगर आप लोगों को ये वाला फीचर एनेबल है तो आप लोग इसे डिसेबल कर लेना। तो अब मैं आप लोगों को ग्राफिक्स पे कुछ सेटिंग्स बता देता हूँ जिससे आप लोगों की गेम कम लैग करेगी। तो पहले आप लोग ग्राफिक्स पे स्मूथ सेलेक्ट कर लेना, देन उसके बाद फ्रेम रेट पे आप लोगों की मैक्स जितनी भी सपोर्ट करती है वो सेलेक्ट कर लेना। सपोज अल्ट्रा करती है तो अल्ट्रा, या फिर एक्सट्रीम करती है तो, या फिर अगर आप लोग जीएफएक्स यूज करके सिक्सटी तक एक्सपैंड करते तो वो आप लोग अपनी रिस्क पे करना। अब हम आते हैं स्टाइल पे एंड यहीं पे बहुत सारे बंदे मिस्टेक करते हैं जिसके वजह से उनका गेम लैग करता है। बाय डिफॉल्ट आप लोगों का स्टाइल यहाँ पे क्लासिक सेलेक्टेड रहता है, बट अगर आप लोग कोई और स्टाइल सेलेक्ट करते हैं, सपोज आप लोगों ने कलरफुल सेलेक्ट किया तो इससे क्या होगा, ग्रास की जो कलर है वो थोड़ी ब्राइट हो जाएगी, बिल्डिंग्स की हाउसेस की कलर है वो थोड़ी ब्राइट हो जाएगी एंड इससे आप लोगों की गेम लैग करेगी। वहीं आप लोग रियलिस्टिक पे भी सेलेक्ट करते तो आप लोगों की गेम लैग करने वाली एंड मूवी पे भी गेम लैग करने वाली। तो अभी आप लोग सोचते होंगे कि आप लोगों को कौन सी स्टाइल सेलेक्ट करनी चाहिए जिससे आप लोगों का गेम कम से कम लैग हो। तो देखो मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करूंगा या तो आप लोग क्लासिक सेलेक्ट कर लो या फिर आप लोग सॉफ्ट सेलेक्ट कर लो, बट मैं सॉफ्ट पे रखता हूँ।
एंड अब उसके बाद आते हैं हम नीचे वाली फीचर। तो यहाँ पे देखो एंटी एलियसिंग करके यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया गया है, तो आप लोग ये वाली फीचर को हमेशा से क्लोज रखना, क्योंकि अगर आप लोग इसे टू एक्स पे भी रखते हो ना तो इससे आप लोगों की जो गेम की टेक्सचर है वो स्मूथ हो जाएगी, बट गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करने वाला है। तो इस वाली ऑप्शन को आप लोग ऑलवेज क्लोज रखना है, जिससे आप लोगों की गेम कम से कम लैग करेगी। एंड उसके बाद नीचे यहाँ पे कलर ब्लाइंड मोड देखने को मिल जाएगी आप लोगों को, तो आप लोग इसे कोई भी सेलेक्ट कर लो, इससे आप लोगों की गेम पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। उसके जस्ट नीचे आप लोगों को ब्राइटनेस के ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, तो इसे आप लोग जितना भी रखना चाहते हो रख लेना, इससे कोई इफेक्ट नहीं होने वाली। बट लास्ट पे आप लोगों को जो ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऑटो एडजस्ट ग्राफिक्स, आप लोग इसे हमेशा से डिसेबल रखना, नहीं तो इसके वजह से आप लोगों का गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करेगा। तो गाइस पॉइंट नंबर टू के लिए आप लोग लॉबी पे आना, यहाँ पे आप लोगों को ये क्लाउड वाली आइकन देखने को मिल जाएगी, आप लोग सिंपली इस पे क्लिक करना। तो यहाँ पे आप लोगों को सारी रिसोर्स पैक देखने को मिल जाएगी, आप लोगों ने जो भी डाउनलोड कर रखी है। तो देखो जो भी आप लोगों की बेकार की रिसोर्स है या फिर जो भी मैप आप लोग नहीं खेलते हो, आप लोग वो सारी को यहाँ से डिलीट कर दो, बिकॉज आप लोगों के मोबाइल पे जितना ज़्यादा स्टोरेज फ्री रहेगा उतना ज़्यादा गेम आप लोगों का स्मूथ चलेगा। तो आप लोग जो भी बेकार सी मैप्स है या फिर जो भी बेकार सी रिसोर्स है आप लोग उसे डिलीट कर दो, जिससे आप लोगों का स्टोरेज फ्री हो जाएगा एंड आप लोगों का गेम स्मूथ चलेगा। तो गाइस हमारी पॉइंट नंबर थ्री है ना, ये one of the most important point है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता भी काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, जिसके वजह से अगर फ़ोन आप लोगों का थोड़ा बहुत भी हीट करता है तो आप लोगों का गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करने वाला है। इसलिए आप लोग कूल टेम्परेचर वाली जगह पे खेलो जहाँ पे टेम्परेचर थोड़ी कूल हो, बिकॉज आप लोगों ने भी देखा होगा काफ़ी सारे क्रिएटर्स एंड काफ़ी सारे कॉम्पिटेटिव प्लेयर्स आजकल गेमिंग फ़ैन यूज़ कर रहे हैं। तो वो ऐसा क्यों करते हैं? देखो अगर उनका फ़ोन थोड़ा सा भी हीट होगा ना तो उनका गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करने वाला, इसलिए वो क्या करते हैं अपनी फ़ोन को कूल रखते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे उनका गेम लैग ना हो। तो ऐसा नहीं है कि भाई उनके पास लो एंड डिवाइस है इसलिए वो गेमिंग फ़ैन वगैरह यूज़ करते हैं। देखो उनके पास काफ़ी अच्छी डिवाइस होती है जैसे कि आईफोन वगैरह हो गया, बट फिर भी वो कूल टेम्परेचर वाली जगह पे इसलिए खेलते हैं या फिर गेमिंग फ़ैन इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि आप लोगों को पता है इंडिया पे अभी कितनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। अगर आप लोग एक दो घंटे गेम खेलते तो आप लोगों का गेम नॉर्मली हीट तो करता है, बट गर्मी की वजह से आप लोगों का मोबाइल कभी कभी ओवर हीट करने लगता है, जिसकी वजह से आप लोगों का गेम और भी ज़्यादा लैग करता है। तो देखो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा कि आप लोग कोई ऐसी जगह पर खेलो जहाँ पर टेम्परेचर थोड़ी कूल हो या फिर कोई फ़ैन वगैरह के सामने बैठकर खेलो, जिससे आप लोगों की मोबाइल ज़्यादा हीट ना हो। एंड गाइस जब कभी भी आप लोग गेम खेलो ना तो आप लोग अपनी मोबाइल से कवर को निकाल कर खेलो, क्योंकि आप लोगों की मोबाइल जब भी हीट करती है ना तो वो कवर एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से कवर से बाहर हीट नहीं जा पाती है एंड आप लोगों का गेम इसके वजह से भी लैग करता है। तो गाइस हमारी पॉइंट नंबर फोर है don't play while charging. And ये बहुत सारे बंदे करते हैं, उनकी मोबाइल चार्ज होती रहती है, साथ साथ वो गेम भी खेलते रहते हैं। एंड कुछ कुछ बंदे तो स्प्लिटर लगा कर खेलते हैं जिससे उनकी हेडफोन भी कनेक्ट होती है प्लस उनकी चार्ज भी होती रहती है। तो इससे होता क्या है कि आप लोगों की एक तरफ से चार्ज हो रही है, एट द सेम टाइम आप लोग गेम भी खेले तो इससे आप लोगों का बैटरी भी खराब हो रहा है प्लस आप लोगों की मोबाइल हीट भी हो रही है। एंड जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया कि आप लोगों की मोबाइल हीट करेगी थोड़ी भी तो आप लोगों की गेम लैग करने वाली, इसलिए आप लोग अपनी मोबाइल को हीट मत होने देना।
तो गाइस हमारी पॉइंट नंबर फाइव है, आप लोग जब कभी भी हॉट ड्रॉप पे जंप करते हो ना तो जहाँ पे मेन हॉट ड्रॉप हो ना वहाँ पे मत जाया करो, क्योंकि जितने ज़्यादा बंदे आएंगे आप लोगों का गेम उतना ज़्यादा लैग करेगा। फॉर एग्जांपल आप लोग बूट कैंप के ही ले लो, अगर आप लोग वहाँ पे जंप करते हो तो आप लोगों का गेम काफ़ी ज़्यादा लैग करता है। बट अगर आप लोग पाइन नाइन या फिर कोई छोटी सी हॉट ड्रॉप पे जंप करते हो जहाँ पे उतने ज़्यादा बंदे नहीं आते तो आप लोगों का गेम उतना ज़्यादा लैग नहीं करता, क्योंकि आप लोगों के प्रोसेसर पर जितना ज़्यादा लोड पड़ेगा उतनी ज़्यादा आप लोगों की गेम लैग करने वाली। इसलिए आप लोग कोई मेन हॉट ड्रॉप पर नहीं जाकर कोई छोटी मोटी हॉट ड्रॉप पे चले जाओ जहाँ पे आप लोगों को कुछ बंदे भी देखने को मिल जाए एंड आप लोग अच्छी खासी किल भी निकाल पाओ। बट अगर आप लोग कोई ऐसी मेन हॉट ड्रॉप पे जा रहे हैं जहाँ पे काफ़ी सारे बंदे आ रहे हैं देन आप लोगों को वहाँ जाकर कोई भी फायदा नहीं होने वाला, बिकॉज अगर आप लोगों की मोबाइल वहाँ पे थर्टी एफ पी एस देगी या ट्वेंटी फाइव एफ पी एस देगी तो आप लोगों को वहाँ पे जाकर क्या फ़ायदा। अगर आप लोग जी एफ एक्स वगैरह भी लगा कर खेलते हो या फिर बाई डिफॉल्ट आप लोगों का सिक्सटी एफ पी एस भी सपोर्ट करता है, बट आप लोगों की मोबाइल उतनी ज़्यादा हाई एंड नहीं है तो आप लोगों की गेम ऑब्वियसली लैग करने वाली है। तो गाइस हमारी जो पॉइंट नंबर सिक्स है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड स्पेशल पॉइंट है एंड इसी के बारे में मैंने वीडियो के स्टार्टिंग पे आप लोगों को बताया था। तो अगर आप लोगों के पास सैमसंग के अलावा किसी भी अदर ब्रांड की या फिर कंपनी की मिड रेंज या लो रेंज डिवाइस है तो आप लोग आई बटन पे जो वीडियो आ रही है आप लोग वो वाली वीडियो चेकआउट कर लो। इससे आप लोगों की जो गेम की लैग है ना वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी, इसकी गारंटी मैं आप लोगों को देता हूँ। एंड जिनके पास भी सैमसंग की मिड रेंज या लो रेंज की डिवाइस है आप लोग जो अभी आई बटन पर वीडियो आ रही है आप लोग वो वाली वीडियो चेकआउट कर लो। पहले जो आई बटन पर वीडियो आई थी ना वो मैंने अदर ब्रांड के यूजर्स को चेकआउट करने को कहा था एंड अभी जो आई बटन पे वीडियो आ रही थी वो मैंने सैमसंग यूजर को कहा था। एंड गाइस अगर आप लोग लो एंड डिवाइस पे अपनी गेम प्ले इंप्रूव करना चाहते हो या फिर आप लोग क्लासिक या टीडीएम किसी पे भी अच्छा खेलना चाहते हैं देन आप लोग ये दोनों वीडियो चेकआउट कर लो। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब एंड अपने फ्रेंड को जरूर शेयर करना।